Hello guys, H P TET series में आपका स्वागत है। आज की जो हमारी क्लास रहेगी वो हिमाचल जीके के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनसे रिलेटेड रहेगी। तो इस वीडियो में हम ग्लेशियर्स, पीक्स और लेक्स जो हिमाचल प्रदेश में हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ से पहले आपको पता होना चाहिए हिमाचल का अच्छे से मैप, इसमें जैसे पूर्व में कौन सा राज्य या देश लग रहा है, पश्चिम में कौन सा लग रहा है, दक्षिण में कौन सा लग रहा है, उत्तर में कौन सा लग रहा है। और तो यहाँ पे अगर आप देखें तो हिमाचल के उत्तर में जो है वो चाइना का तिब्बत लगता है। जो हमारा दक्षिण है यहाँ पे, यहाँ पर हमारा हरियाणा, यूपी और उत्तराखंड लगता है। अगर आप पश्चिम में देखेंगे तो यहाँ पंजाब का बॉर्डर लगता है और ऊपर आप देखेंगे नॉर्थ में तो यहाँ पे जो है हमारा लद्दाख और जम्मू कश्मीर लगता है। तो चलिए आज के हमारा जो पहला क्वेश्चन, आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है हाईएस्ट पीक ऑफ हिमाचल, यानी हिमाचल की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। आपके ऑप्शन है शिल्लो, शिला, लियोपरगिल, शिपकी, किन्नर कैलाश। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट शिला। शिला जो है हिमाचल की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है और यहाँ इसकी हाइट आपको पता होनी चाहिए सात हज़ार छब्बीस मीटर है। और ये कहाँ पे है? ये किन्नौर में है। और किन्नौर की कुछ इंपॉर्टेंट जो चोटियाँ हैं वो आपको पता होनी चाहिए। शिपकी हो गया, लियोपारगिल हो गया और किन्नर कैलाश हो गया। किन्नर कैलाश को हम क्या बोलते हैं? रलदांग भी बोलते हैं, रलदांग। ये सभी कहाँ पे हैं? जो हमारा ये किन्नौर है यहाँ पर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मुलकिला जो चोटी है वो कहाँ, कौन सी डिस्ट्रिक्ट में स्थित है? आपके ऑप्शन है लाहौल स्पीति, किन्नौर, चंबा, कांगड़ा। तो इसका जो सही आंसर है मुलकिला जो है हमारी पर्वत चोटी वो लाहौल स्पीति में है। यहाँ से आपको लाहौल स्पीति की कुछ इंपॉर्टेंट जो पीक्स हैं वो पता होनी चाहिए। मनीरैंग हो गया, इसके अलावा मुलकिला, गेफांग, मुरांगला, श्रांगला। यहाँ से जो ये मनीरेंग है वो जो है लाहौल स्पीति की सबसे ऊंची चोटी है। लाहौल की सबसे ऊंची चोटी जो है वो मनीरेंग है। ठीक है, और यहाँ से नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, Divi Bokri peak is located in, यानी जो डिवी बोकरी है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? आपके ऑप्शन है कुल्लू, स्पीति, किन्नौर और आपके घर के पीछे है। इसका जो सही आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट कुल्लू रहेगा। डिबी बोकरी जो पर्वत चोटी है वो हमारी कुल्लू में स्थित है। कुल्लू की कुछ इंपॉर्टेंट जो पर्वत चोटियाँ हैं वो आपको पता होनी चाहिए। इंद्रासन हो गया, देव टिब्बा हो गया, सोलंग हो गया, श्रीखंड हो गया, इंद्रकिला हो गया, पिन पार्वती। ये सभी जो है हमारी कुल्लू में स्थित हैं। यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं सोलांग और चोलांग में। जो हमारा चोलांग है वो कांगड़ा में है। ठीक है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following peak located in Chamba, यानी इनमें से जो है कौन सी जो है चंबा में स्थित है। आपके ऑप्शन है पीर पंजाल, तामसर, गौरीदेव का टिब्बा, कैलाश। इसका जो सही आंसर है वो हमारे चारों ही जो हैं वो चंबा में स्थित हैं। जो चंबा की कुछ इंपॉर्टेंट पर्वत चोटियां हैं, पीर पंजाल होगी, तामसर, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, गौरीदेव का टिब्बा और कैलाश जिसको हम मणि महेश भी बोलते हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक और है इम्पॉर्टेंट जो हमारा है नरसिंह टिब्बा, नरसिंह टिब्बा। ये सभी हमारी जो पर्वत चोटियाँ हैं वो कहाँ पे हैं, चंबा में स्थित हैं। अच्छा, आप मुझे बता सकते हैं जो हमारी गेफांग चोटी है उसको क्या बोलते हैं और कुछ उसका नाम है वो आप मेरे को बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो है यहाँ से पता होना चाहिए, चौलांग जो है वो हमारा कांगड़ा में है पर्वत चोटी, और जो हनुमान टिब्बा है वो कांगड़ा में है। ये जो है कांगड़ा और कुल्लू के बॉर्डर पर स्थित है, ठीक है। बट मेन जो है इसका वो कांगड़ा में, मेन पार्ट जो है कांगड़ा में पड़ता है। और ये जो है हनुमान टिब्बा ये कांगड़ा की सबसे ऊंची चोटी है, कांगड़ा की सबसे ऊंची चोटी। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how much part of Himalaya in Himachal Pradesh, यानी हिमालय का जो कितना प्रतिशत पार्ट है जो हिमाचल में पड़ता है। आपके ऑप्शन है ten point five four, twelve point five percent, fifteen percent, twenty point five percent. इसका जो सही आंसर है option number first ten point five four percent. यहाँ से आपको पता होगा कि हिमालय जो है, आपने देखा होगा कि हिमाचल में इतनी ज़्यादा लैंडस्लाइड्स होती हैं, पहाड़ तो सारी जगह पे हैं। जैसे मान लो अगर आप जो है सेंट्रल इंडिया जो है उससे नीचे चले जाओ, साउथ इंडिया में, यहाँ भी तो पहाड़ हैं, पर यहाँ पे स्लाइड्स क्यों नहीं होती? क्योंकि मैंने आपको एसएसटी की जो वीडियो है उसमें बताया था कि हिमालय जो है हमारा क्या है, एक बलित पर्वत है, और बलित पर्वत जो है वो अभी ये है, अभी बन रहे हैं, अभी चला ही है, ये लंबे हो रहे हैं, तो उस वजह से जो है अभी बन रहे हैं, तो इनमें जो है इतनी जो है वो इतने कठोर नहीं है, जिस वजह से ये जो है इसमें लैंडस्लाइड्स होती रहती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अदर नेम ऑफ शिवालिक, यानी जो हमारी शिवालिक है उसका दूसरा नाम क्या है। आपके ऑप्शन है मानक पर्वत, शिव की जटा, धौलाधार, नन ऑफ these. तो इसका जो सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट मानक पर्वत। शिवालिक को जो है वो मानक या मैनाक पर्वत भी बोलते हैं, और ये जो है इसका और शिवालिक का जो मीनिंग होता है वो होता है शिव की जटाएँ, जो हमारा सेकंड ऑप्शन है। अगर मीनिंग पूछें तो हमारा शिव की जटाएँ, और अगर दूसरा नाम पूछें तो मैनाक पर्वत।
नेक्स्ट है हमारा जो हमारी धौलाधार पर्वत श्रृंखला है, चोटी है, उसको हम जो है वो क्या बोलते हैं, सफ़ेद चोटी, यानी वाइट पीक भी बोलते हैं इसको, वाइट पीक। यहाँ से कुछ आपको इम्पॉर्टेंट जो पता होना चाहिए, जैसे हमीरपुर है, आप सभी यहाँ लोकल हमीरपुर कांगड़ा के नज़दीक ही होंगे, तो हमीरपुर की सबसे बड़ी चोटी जो है वो है अवा देवी, अवा देवी। अगर मैं आपसे पूछूं कि जो बिलासपुर है उसकी सबसे ऊंची चोटी, तो वो है बहादुरपुर, बहादुरपुर। जो नेक्स्ट है, यहाँ पे मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि हिमाचल, हाँ, मैंने पूछ लिया शिमला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो वो है चांसल चोटी, चांसल। और मंडी की कौन सी है? मंडी की है नागरू, नागरू। ये आपको सभी पता होनी चाहिए, आपके ट्वेल्व डिस्ट्रिक्ट हैं तो उन सभी की हाईएस्ट पीक जो है वो आपको पता होनी चाहिए। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which range divide Himachal and Tibet, यानी कौन सी पर्वत श्रृंखला जो है वो हिमाचल और तिब्बत को अलग करती है। आपके ऑप्शन है Zanskar, Dhauladhar, Pir Panjal, none of these. इसका जो सही आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट जांस्कर रहेगा। अगर आप हिमाचल के मैप को ध्यान से देखें तो ये जो एरिया है यहाँ पे जो है, यहाँ से जो है जांस्कर पर्वत श्रृंखला गुजरती है, जो किन्नौर और लाहौल स्पीति को जो है वो चाइना के तिब्बत से अलग करती है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the range between Una and Hamirpur called, यानी जो हमीरपुर और ऊना के बीच में जो पर्वत चोटी है उसको क्या बोलते हैं? तो इसका जो ऑप्शन है शिवालिक बोलते हैं, जांस्कर बोलते हैं, अरावली बोलते हैं, काराकोरम। तो इसका जो सही आंसर है option number first Shivalik. Matterhorn of Himachal, Himachal का मैटरहॉर्न जो है वो किसको कहा जाता है? आपके ऑप्शन है गेफांग, शिपकी, किन्नौर, शिमला। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट गेफांग। गेफांग को जो है वो हिमाचल का मैटरहॉर्न कहा जाता है। यहाँ से आपको पता होना चाहिए मैटरहॉर्न होता क्या है। एक्चुअली जो मैटरहॉर्न है वो स्विट्ज़रलैंड में एक पर्वत की चोटी है और ये जो पर्वत चोटी है ये सेम दिखती है गेफांग की तरह, तो इसको जो है मैटरहॉर्न ऑफ हिमाचल कहा जाता है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the highest rainfall in Himachal Pradesh, यानी हिमाचल में सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ पे होती है?
आपके ऑप्शन है धर्मशाला, शिमला, स्पीति, किन्नौर। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट धर्मशाला है। धर्मशाला के कांगड़ा के धर्मशाला में जो है वो सबसे अधिक बारिश होती है। आपको मेरे को बताना है कि सबसे कम बारिश जो है वो हिमाचल में कहाँ पे होती है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में होती है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, fossil park in Himachal. Himachal में जो जीवाश्म पार्क है वो कहाँ पर स्थित है? आपके ऑप्शन हैं सिरमौर, कांगड़ा, किन्नौर, हमीरपुर। तो इसका जो सही आंसर है option number first Sirmaur. Sirmaur में जो है सुकेती जगह है, वहाँ पे ये जीवाश्म पार्क स्थित है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, महाराणा प्रताप सागर लोकेटेड एट, यानी महाराणा प्रताप जो सागर है वो कहाँ पर स्थित है? आपके ऑप्शन है कांगड़ा, कुल्लू, शिमला, किन्नौर। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट कांगड़ा है। जो हमारा पोंग डैम है उसको ही महाराणा प्रताप सागर कहते हैं। और यहाँ पे जो है हर साल जो है बहुत सारे पक्षी जो हैं वो यहाँ पूरे वर्ल्ड से यहाँ पर आते हैं। और इसको जो है हमने 2002 में रामसर साइट डिक्लेयर किया है। आप मेरे को कमेंट्स में बताइए कि रामसर कन्वेंशन कब हुआ था और होता क्या है ये, ठीक है। और यहाँ से आपको हिमाचल के बारे में पता होना चाहिए। हिमाचल में मेन जो आर्टिफिशियल लेक्स हैं वो चार हैं। एक है गोविंद सागर, जो दूसरी, और ये कहाँ पे है, बिलासपुर में है। जो दूसरी है हमारी पोंग, वो अभी हमने पढ़ लिया, इसको महाराणा प्रताप भी सागर भी बोलते हैं, और ये कांगड़ा में है। और ये कौन सी नदी पे है, ये जो है हमारी ब्यास नदी पर है। जो नेक्स्ट है हमारी पंडोह डैम। पंडोह डैम जो है वो हमारा मंडी में है और ये भी ब्यास नदी के किनारे, ब्यास नदी पर ही बना है, ठीक है। और जो लास्ट है हमारी चमेरा, चमेरा जो है वो चंबा में है और ये जो है रावी नदी पर बनी हुई है। यहाँ से आपको ये पता होना चाहिए चमेरा जल विद्युत योजना कहाँ पे है, तो वो हमारी चंबा में हो जाएगी। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which lake is called as group of seven lakes, यानी कौन सी जो झील है उसको सात झीलों का समूह कहा जाता है। आपके ऑप्शन हैं लामा, महाकाली, डल, करेरी। तो इसका जो सही आंसर है वो हमारा option number first Lama. Lama झील को जो है वो सात झीलों का समूह कहा जाता है। आपको पहले पता होना चाहिए कि झीलें बनती कैसी हैं और जो है वो इसमें आप देख सकते हैं जो झीलें हैं हमारी, वो मैंने बता दिया, या फिर मैन मेड होती हैं, आदमी बनाते हैं, और जो दूसरी होती हैं वो हमारी नेचुरल होती हैं। इसमें अगर आप देखें तो नेचुरल लेक्स भी अलग अलग टाइप से बनती हैं। कुछ जब ग्लेशियर्स के द्वारा बनाए बनती हैं, कुछ आपने पढ़ा होगा एस्ट्रॉयड जो क्षुद्र ग्रह है उसके द्वारा भी बनती हैं, और भी बहुत सारे जो हैं उनके द्वारा जो है वो लेक्स बनती हैं जिनको हम एसएसटी में पढ़ेंगे। ठीक है, जो हमारे यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है लेक से related, which of the following lake is in Kangra, यानी कांगड़ा में कौन सी झील है। आपके ऑप्शन है डल झील, करेरी झील, मछियाल झील। तो यहाँ पे जो है option number fourth all of the above, जो कांगड़ा में है वो ये तीनों ही हैं और ये तीनों ही इम्पॉर्टेंट हैं। कांगड़ा की डल लेक, करेरी और मछियाल। यहाँ जो हमारी कांगड़ा में मछियाल जो है इसके बारे में ये है कि यहाँ पे जो है मच्छिंद्र महादेव का जो है मंदिर है, और ये जो है यहाँ पे मच्छिंद्र महादेव जो थे उन्होंने तपस्या करी थी। इम्पॉर्टेंट यहाँ से अगर हमने पीछे पढ़ा भी कि लेक्स जो है ये लामा लेक वहाँ कहाँ पे स्थित है, ये चंबा में स्थित है। आपको चंबा के कुछ इम्पॉर्टेंट लेक्स के बारे में पता होना चाहिए। जैसे हमारी सबसे पहले जो लेक आएगी जो इम्पॉर्टेंट है हमारे पेपर के हिसाब से, मणिमहेश। मणिमहेश जो हमारी झील है वो कहाँ पे है, वो चंबा में है। और पीछे हमने एक आर्टिफिशियल पढ़ी जो थी चमेरा, मणिमहेश चमेरा हो गई। इसके अलावा और कौन सी आएगी, गड़ासरू, गड़ासरू झील भी ये आपके टैट के पेपर में आए हैं क्वेश्चंस। खजियार जिसको हम मिनी स्विट्ज़रलैंड भी बोलते हैं, खजियार, और लामा हो गया, और लास्ट में एक महाकाली, महाकाली। यहाँ से आपको जो पता होना चाहिए, एक जो है हमारी खजियार जो झील है इसको जो है मिनी स्विट्ज़रलैंड भी कहा जाता है, और इसको मिनी स्विट्ज़रलैंड नाम किसने दिया था, वो थे विली ब्लेजर। विली ब्लेजर ने इनको जो था वो मिनी स्विट्ज़रलैंड का दर्जा दिया था इस झील को। और कब दिया था, हमारा दिया था सात जुलाई उन्नीस सौ बानवे, नाइनटीन नाइन्टी टू। ठीक है, यहाँ से आपको जो ये महाकाली झील है हमारी, महाकाली झील जो है वो काली देवी को से रिलेटेड है। ठीक है, काली देवी से रिलेटेड है। जो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, Which of the following lake not in Mandi, इनमें से कौन सी झील जो है वो मंडी में नहीं है? आपके ऑप्शन है पराशर, रिवालसर, कामरूनाग, सेओलसर। तो हमारी जो सेओलसर है वो मंडी में नहीं है, वो हमारी कुल्लू में स्थित है। यहाँ से आपको मंडी की कुछ इंपॉर्टेंट झीलें जो हैं वो पता होनी चाहिए, जो सब पाँच छः छः झीलें हैं जो यहाँ की भी इम्पोर्टेंट हैं। तो पहली है कुमारवा। अगर आपको हिमाचल का मैप अच्छे से याद होगा तो आप इन झीलों को आसानी से याद कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट जो हमारे झीलें मिलती हैं पराशर और रिवालसर, पराशर, रिवालसर। इसके अलावा जो है कामरूनाग, कामरूनाग, कामरूनाग के अलावा जो है कुंत भयोग, ये आपके पेपर में आए हुए क्वेश्चंस हैं। कामरूनाग, कुंत भयोग और लास्ट में जो है जो इम्पोर्टेंट है कालासर, कालासर। यहाँ से अगर आप देखें तो सबसे इम्पोर्टेंट जो हैं, जो इनमें से क्वेश्चन, इन सभी में से क्वेश्चन पूछा जाता है, पर इनमें और डीपली भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं रिवालसर और पराशर में। जो हमारी पराशर झील है वो जो है ऋषि पराशर के नाम पे उसका जो था नाम पड़ा था। और ऋषि पराशर पता है कौन थे? जिन्होंने जो हमारी महाभारत लिखी है वेद व्यास जी ने, उनके जो पिता थे वो थे ऋषि पराशर। ठीक है, यहाँ से आपको नेक्स्ट जो है रिवालसर, रिवालसर के बारे में आपको कुछ इंपॉर्टेंट जो पता होना चाहिए कि यहाँ पे जो है ये इम्पॉर्टेंट है हिंदुओं के लिए भी, जो हिंदू हैं हमारे वो भी यहाँ पे पूजा करने आते हैं, जो सिख हैं वो भी आते हैं, और जो हमारे बौद्ध धर्म हैं वो भी यहाँ पर आते हैं। और यहाँ जो है एक मेला लगता है, बहुत इम्पॉर्टेंट मेला है, चेशु मेला। और ये मेला जो है यहाँ पे जो पद्म संभव जो थे, जिन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार किया था, उनके जो जिस दिन उनका जन्म हुआ था, जन्मदिन पर उस दिन लगता है। ठीक है, जो नेक्स्ट है हमारे पास कुल्लू के बारे में जो इम्पोर्टेंट हमें पता होनी चाहिए। सबसे पहले है मानतलाई, मानतलाई झील। मानतलाई के बारे में आपको पता होगा कि यहाँ से जो है पार्वती नदी निकलती है, पार्वती नदी यहाँ से निकलती है। जो नेक्स्ट आपको पता होना चाहिए हंसा झील, हंसा झील। और उसके बाद जो है भृगु, भृगु झील। और इम्पॉर्टेंट यहाँ पे एक दशहर, यहाँ दशहर जो है यहाँ के बारे में कहा जाता है कि यहाँ पर जो है अकबर की बेटी जो थी वो नहाई थी, उसके वहाँ से उसका जो बीमारी थी उसको अधरंग वो ठीक हो गया था। ठीक है, और इम्पॉर्टेंट जो है एक सेओलसर, सयोलसर, ये आपके टैट के पेपर्स में आए हुए हैं। और इसके अलावा जो है डहनासर, ये जो डहनासर झील है यहाँ पे कहा, कहा जाता है कि इस झील का नाम पड़ा है क्योंकि यहाँ पे एक डायन रहती थी जिसको जो था शिव भगवान ने जो है त्रिशूल के साथ मार दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which lake is called as floating lake? कौन सी लेक जो है जिसको फ्लोटिंग यानी तैरते हुए टापुओं की झील कहा जाता है? ऑप्शन है रिवालसर, पराशर, सियोलसर, हंसा। तो रिवालसर जो है इसको तैरते हुए टापुओं की झील कहा जाता है। यहाँ पे बहुत सारे टापू हैं और तैरते हुए टापू की झील भी रिवालसर और पराशर ऐसे दोनों को ही बोलते हैं, बट मेन जो है रिवालसर को बोलते हैं। जी यहाँ से अब आपको इम्पोर्टेंट जो नेक्स्ट है, Hiuen Tsang called Lohit Sarovar for which lake, यानी हेनसांग ने जो था लोहित सरोवर किस जो झील को कहा था? आपके ऑप्शन है सूरजताल, चंद्रताल, दीपक ताल, नीलकंठ। तो ये जो था हेनसांग ने कहा था हमारी चंद्रताल को। यहाँ से चंद्रताल जो था ये भी झील जो है एक रामसर साइट है, रामसर साइट है। और सूरजताल भी हम, और ये कहाँ पे स्थित हैं? ये सभी झील ये जो है लाहौल स्पीति में स्थित हैं। और यहाँ से लाहौल स्पीति की एक इम्पॉर्टेंट झील है जिसका नाम है सिस्सू। ये जो हमारी नीलकंठ झील है इसका नाम पता है क्यों पड़ा था नीलकंठ? क्योंकि ये जो झील है वो नीले रंग की है, इसकी इसलिए इसको जो है हम नीलकंठ कहते हैं। और नेक्स्ट अब आपको कुछ इंपॉर्टेंट और झीलें बची हैं। अच्छा, पहले ये क्वेश्चन हमारा हिमाचल बिगेस्ट नेचुरल लेक यानी हिमाचल की सबसे बड़ी जो नेचुरल लेक है प्राकृतिक, वो कौन सी है? आपके ऑप्शन है रेणुका, गोविंद सागर, सुकेती, चंद्रताल। तो इसका जो सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट रेणुका है। और ये हमारी रेणुका झील भी क्या है, एक रामसर साइट है, ठीक है। और यहाँ से आपको पता होना चाहिए ये जो नाम था ये कैसे पड़ा था, क्योंकि यहाँ पे रेणुका जो किसकी पत्नी थी, जमदग्नि ऋषि की पत्नी थी, उनके नाम पर पड़ा था। और इनका जो बेटा था उनका नाम क्या था आप बता सकते हैं? उनका नाम था परशुराम। परशुराम जो थे हमारे, परशुराम की माता जो थी रेणुका, उनके नाम पर इस झील का नाम पड़ा है। और यहाँ जो जमदग्नि ऋषि हैं यहाँ पे, वही जो हैं कुल्लू में मल, जो मलाना देवता हैं वो यही हैं, ठीक है। जो यहाँ पे इम्पॉर्टेंट जो हमारे लेक्स पता होनी चाहिए सिरमौर की, एक हमारी होगी रेणुका और एक होगी हमारी सुकेती। सुकेती।
और जो अब हमें जो इम्पोर्टेंट झील हमें बच गई हैं, कुछ झील हैं जो हमारी शिमला की झील्स हैं, ठीक है। उसमें जो है एक है चंद्रनाहन, चंद्रनाहन झील जो है हमारी शिमला में स्थित है। इसके अलावा जो कराली झील है, कराली, कराली भी हमारी शिमला में स्थित है। और तानू जुब्बल ये भी हमारी शिमला में स्थित है, तानू जुब्बल। यहाँ से आपको जो है कंफ्यूज होते हैं बच्चे, एक चंद्रताल है और एक चंद्रनाहन है। जो हमारी चंद्रताल है वो हमारी कहाँ पे है, लाहौल स्पीति में है, जिसको हेनसांग ने लोहित्य सरोवर कहा था। और जो चंद्रनाहन है वो हमारी शिमला में है। और एक कन्फ्यूज़न होता है कराए, करेरी और कराली में। कराली जो हमारी करेरी है वो हमारी कांगड़ा में है, और जो हमारी कराली है वो हमारी कहाँ पे है, शिमला में स्थित है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, biggest glacier of Himachal Pradesh, यानी हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा जो ग्लेशियर है वो कौन है। आपके ऑप्शन है बड़ा शिगड़ी, गेफांग, चंद्रा, दुधौन। तो इसका जो सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बगड़ा, बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर। हिमाचल में जो है, जो ऊपर के इलाके हैं वहाँ पे ग्लेशियर का मतलब होता है शिगड़ी, ठीक है। हमारा बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर है वो कहाँ पे है, वो लाहौल स्पीति में स्थित है, लाहौल स्पीति में। जो हिमाचल के मैक्सिमम ग्लेशियर्स हैं 90% वो लाहौल स्पीति और किन्नौर में स्थित हैं। यहाँ से लाहौल स्पीति के जो कुछ इंपॉर्टेंट ग्लेशियर्स हैं, जो हमारा हमने सबसे पहले पढ़ा बड़ा शिगड़ी, उसके अलावा Gifang, Gifang glacier, Chandra glacier, Kulti glacier, ये जो हमारा गिफ कुल्टी ग्लेशियर हो गया। इसके अलावा एक है इम्पॉर्टेंट जो हमारा लेडी ऑफ केलोंग है, लेडी ऑफ केलोंग। एक है सोना पानी, ये आपको नाम याद होने चाहिए, ठीक है। यहाँ पे अगर आप दो इम्पॉर्टेंट जो ग्लेशियर हैं इनके बारे में कुछ मेंशन है। जो हमारा है सबसे पहले, जो हमारा सबसे गेफांग ग्लेशियर है, मैंने आपसे पीछे भी पूछा कि गेफांग ग्लेशियर जो है उसको हम और क्या बोलते हैं। ये जो है गेफांग ग्लेशियर, इसका नाम जो है सबसे पहले मैंने बताया स्विट्ज़रलैंड की मैटरहॉर्न जो चोटी है उसके जैसा है, तो इसको मैटरहॉर्न ऑफ हिमाचल कहा जाता है। इसके अलावा इसको जो है वो बोला जाता है लाहौल का मणि महेश, लाहौल का मणि महेश। यहाँ पे अगर आप देखें लाहौल का मणि महेश इसलिए कहा जाता है क्योंकि जैसे चंबा में है मणि महेश में जो है सारे जो चंबा के लोग हैं वहाँ पे जाते हैं, उसको बहुत पवित्र मानते हैं। वैसे ही जो लाहौल के जो लोग हैं उनके लिए जो है गेफांग ग्लेशियर बहुत इम्पॉर्टेंट है, इसलिए उसको लाहौल का मणि महेश कहा जाता है। जो नेक्स्ट है हमारा Lady of Keylong, lady of Keylong, इसके बारे में जो है इसका नाम ऐसे इसलिए पड़ा था क्योंकि यहाँ पे जो है एक जो ग्लेशियर है उसको अगर आप देखें तो वो बिल्कुल जो हमारी लेडी होती है, जैसे सोई हुई लेडी है वैसा लगता है, इसलिए इसको लेडी ऑफ केलोंग कहा जाता है। इसके अलावा जो हमारे कुछ और इम्पोर्टेंट ग्लेशियर हैं, जो सबसे पहले दुधोन ग्लेशियर, वो आपको पता होना चाहिए, वो हमारा कुल्लू में है। पार्वती ग्लेशियर वो भी हमारा कुल्लू में स्थित है। दुधोन, पार्वती ग्लेशियर ये हमारे कुल्लू में स्थित हैं। हैं जैसे हमारा हो गया बड्ढल ग्लेशियर, चंद्रनाहन ग्लेशियर। चंद्रनाहन ग्लेशियर तो हमारा चंद्रताल झील से आप बता सकते हैं कि ये जो है शिमला में स्थित है। जो नेक्स्ट है हमारे लिए इम्पॉर्टेंट, जो मिनिस्टर्स से कुछ रिलेटेड है, who is the विधानसभा अध्यक्ष ऑफ हिमाचल करंटली, यानी हिमाचल प्रदेश के जो विधानसभा अध्यक्ष हैं अभी वो कौन हैं? आपका ऑप्शन है कुलदीप सिंह पठानिया, रोहित ठाकुर, अनिरुद्ध सिंह, विक्रमादित्य। तो इसका जो सही आंसर है हमारा option number first Kuldeep Singh Pathania है। जो हमारे रोहित ठाकुर हैं वो हम आपको पता है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर हैं, एजुकेशन मिनिस्टर। जो हमारे अनिरुद्ध हैं वो हमारे कौन से हैं, जो आर्टिकल फोर्टी में मेंशन है, यानी पंचायती राज मिनिस्टर, तो क्योंकि पंचायत जो है उसकी फॉर्मेशन जो है वो आर्टिकल फोर्टी में बताई गई है। अब विक्रमादित्य जो है हमारे पीडब्ल्यूडी पब्लिक वेलफेयर डिपार्टमेंट के जो हैं वो मिनिस्टर हैं। यहाँ से आप मुझे बता सकते हैं कि हिमाचल का एग्रीकल्चरल मिनिस्टर कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the boundary of Punjab Ropar touches with which district of Himachal, यानी जो पंजाब का रोपड़ है उसकी जो सीमा है वो हिमाचल के कौन से ज़िले के साथ लगती है। ये आपका क्विज़ है। आपके ऑप्शन हैं बिलासपुर, चंबा, कांगड़ा, सिरमौर। प्लीज़ इसका आंसर दीजिए कमेंट्स में और प्लीज़ अपने सजेशंस दीजिए कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। अगर वीडियो में कोई कमी है तो आप हमें बता सकते हैं। Thank you.